नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में ओपो A3 5G vs Realme P15G का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो A3 में 6.52 इंच जब की P15G में 6.42 इंच की लेंथ मिलती है जो की A3 से कम है विद की बात करें तो A3 में 2.99 इंच जब की P15G में 2.97 इंच की विद मिलती है जो की A3 से कम है बात करें थिकनेस की तो A3 में 0.3 इंच जब की P15G में 0.3 एक इंच की थिकनेस मिलती है जो की A3 से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो A3 में 187 ग्राम्स जब की P15G में 188 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की सेम जैसा ही है चलिए, अब हम डिस्प्ले की तुलना करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो A3 में LCD जब की P15G में AMOLED की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio दोनों फोन में सेम ही 20 Ratio 9 मिलता है बात करें डिस्प्ले साइज की तो दोनों फोन में सेम ही 6.67 इंचिस मिलती है डिस्प्ले रेसलूशन A3 में 720x1604px HD+, और P15G में 1080x240px FHD+, मिलता है Screen to Body Ratio A3 में 85.29 प्रतिशत जब की P15G में 87.36 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो A3 में 264px प्रतिश जब की P15G में 395px प्रतिशत मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की मोबाईल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें main camera की तो तो उसमें 11 different type के फीचर्स मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो A3 में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 4 different features मिलते है और P15G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 5 different features मिलते है आए अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे hardware में सबसे पहले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो A3 में Mali G57MC2 जबकी P15G में Mali G68MC4 मिलता है chipset की बात करें तो A3 में MediaTek Dimensity 6300 और P15G में MediaTek Dimensity 7050 मिलता है बात करें RAM की तो A3 में 6GB की RAM मिलती है जबकी P15G में 2 option देखने को मिलता है जिसमें 6GB 8GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो A3 में 126GB की storage मिलती है जबकी P15G में 2 विकल्प देखने को मिलता है जिसमें 126GB 256GB storage मिल जाती है expandable memory की बात करें तो A3 में up to 2TB जबकी P15G में up to 1TB है operating system दोनों phone में Android V14 देखने को मिलती है बाटरी A3 में 5100mAh जबकी P15G में 5000mAh देखने को मिलती है अईए अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो दोनों phone में same ही 2. colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो A3 में एक ही variant देखने को मिलता है जो की 6GB RAM 128GB storage के साथ 15,999 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें P15G की तो उसमें 3 variant देखने को मिलते है जो की 6GB RAM 128GB storage के साथ 15,999 रूपीज 8GB RAM 128GB storage के साथ 16,999 रूपीज 8GB RAM 256GB storage के साथ 18,999 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांजन कौन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो OPPO A3 5G में 7 फायदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करतें Realme P15G की तो उसमें 7 फायदे और 7 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो Display में P15G आगे है Main Camera में दोनों फोन सेम ही है Front, Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में P15G आगे है दोस्तों, अब हम Same Price में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor फोन की बात करें तो उसमें टेक्नो कैमन 35G है, दुसरा रियल मी 12 प्लस 5G है, तीसरा वीवो वाई 200 प्रो 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें ओपो के 12X 5G है। और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्रेयर दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, तो कृप्याय से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूले।